हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आलू छोले टिक्की चाट की रेसिपी, जिसकी इतनी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि बस पूछो मत। बहुत सारे लोग मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैम ये रेसिपी शेयर कर दीजिए, तो आज आ गई है आपकी फेवरेट करारी करारी आलू टिक्की चाट की रेसिपी। सबसे पहले तो इसकी आवाज़ सुनिए। आज मैं इस वीडियो में आपके साथ पूरी चाट की रेसिपी शेयर करूँगी, जिसमें कि टिक्की की रेसिपी भी होगी, साथ ही छोले की रेसिपी होगी। पाँच मिनट में आप मीठी चटनी जो लाल वाली होती है वो कैसे बना सकते हैं वो भी शेयर करने वाली हूँ, और साथ ही हरी चटनी की भी रेसिपी शेयर करूँगी। इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, कुछ भी छोड़ेंगे तो आप बहुत कुछ मिस कर देंगे। तो आइए देख लेते हैं इसे मैंने कैसे बनाया है। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं।
हाय एवरीवन, मैं गीता वर्मा geetakinnu recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे मैंने ले ली है सूखी मटर, जिसे मैंने भिगो के रखा था चार से पाँच घंटे के लिए। आप इसकी जगह जो छोले आते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं, पर मुझे इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है तो इसलिए मैं मटर ही यूज़ करती हूँ। तो इसे आप अच्छे से भिगो लीजिएगा, पूरी रात के लिए भी भिगो सकते हैं। अब इसे हमें बॉईल करना है, तो मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है और इसे कुकर में मैं उबालने वाली हूँ। दो से तीन गिलास इसमें मैं पानी ऐड कर देती हूँ और इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे और इसमें मैं ढक्कन लगा के तीन से चार सीटी लगा दूंगी जब तक कि अच्छे से गल ना जाए। तब तक यहाँ पे हम एक पेस्ट तैयार करने वाले हैं। पाँच छः लहसुन की कलियाँ ऐड की हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक टमाटर मैंने रफली चॉप किया हुआ इसमें ऐड किया है। इसे मैं ग्राइंड कर लेती हूँ और ये हमारा पेस्ट तैयार हो जाएगा छोलों के लिए। तो दिखा देती हूँ मैं आपको, ये हमने टमाटर का पेस्ट बनाया है छोले बनाने के लिए। तो इसे मैं फ़िलहाल साइड में रख देती हूँ। अब मैं यहाँ पे ग्रीन चटनी तैयार करने वाली हूँ, जिसके लिए मैंने पचास ग्राम हरा धनिया लिया है। इसकी डंडियों को आपको नहीं फेंकना है, डंडियों समेत आपको धनिया इस्तेमाल करना है। इसमें मैं पाँच छः लहसुन की कलियाँ ऐड कर दूँगी, एक इंच अदरक का टुकड़ा, नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, साथ ही दो हरी मिर्च ऐड करेंगे और एक चम्मच मैं यहाँ पे अमचूर पाउडर ऐड कर रही हूँ। आप इसकी जगह नींबू का रस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे और ये हमारी बहुत ही बढ़िया टेस्टी ग्रीन चटनी तैयार हो गई। देखा कितना पाँच मिनट भी नहीं लगे इसे बनाने में। तो इस तरीके से आप इसे घर में बना के रख लीजिए। आप खाने के साथ इसे सर्व कर सकते हैं, टिक्की और या चाट के लिए तो बहुत अच्छी है ही। तो ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी ग्रीन चटनी तैयार हो गई है, कलर कितना बढ़िया आया है। अब यहाँ पे मैं आपको मीठी चटनी सिखाती हूँ। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे थ्री फोर्थ कप चीनी ली है, पैन में ऐड कर देंगे और वन फोर्थ यहाँ पे मैंने लिया है वन फोर्थ कप अमचूर पाउडर। तो यहाँ पे हम कोई इमली और गुड़ का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं और इसमें मैं डाल दूँगी वन फोर्थ कप पानी। गैस मैंने ऑन कर दी है, इसे पकने देंगे धीमे धीमे आंच पे। जैसे जैसे ये मेल्ट होगा ये गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से चलाते रहेंगे और अमचूर में बिल्कुल भी लम्स वगैरह ना रहें, इसलिए इसे अच्छे से मैश कर देंगे।
तो हमें गाढ़ी चटनी बनानी है, इसलिए मैंने पानी कम डाला। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हो। तो थोड़ा सा मुझे ये गाढ़ी लग रही है, मुझे थोड़ी पतली चटनी चाहिए तो मैं थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया है और इसे पकने देंगे। पाँच मिनट में ये चटनी आपकी रेडी हो जाती है। तो यहाँ पे चीनी जो है वो मेल्ट हो गई है। अब इसके अंदर कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा टीस्पून सफ़ेद नमक ऐड किया है। आधा टीस्पून के करीब यहाँ पे भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड कर रही हूँ। आधा टीस्पून काला नमक, एक टीस्पून यहाँ पे मैंने देगी मिर्च ऐड की है। देगी मिर्च से बहुत ही अच्छा रेड कलर आएगा इस चटनी में, तो हमें कोई फूड कलर ऐड करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि वो हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। तो यहाँ पे ये देगी मिर्च मैंने ऐड कर दिया और इसके बाद आप देख सकते हैं चटनी का कलर रेड हो गया है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ ये सोठ पाउडर, जिसे ड्राई जिंजर पाउडर भी बोला जाता है, और साथ ही हाफ टी स्पून मैंने गरम मसाला ऐड किया है। और ये देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक बॉयल आने तक पका लेंगे। और ये तैयार हो गई हमारी पाँच मिनट में बनने वाली मीठी सोंठ जिसे बोला जाता है, लाल वाली चटनी जो कि हर चाट में जाती है। तो इसे आप बनाकर ठंडा करके किसी भी एयर टाइट कंटेनर में फ्रिज में रख के इसे स्टोर कर सकते हैं। एक महीना दो महीना आराम से चल जाती है। और ये देखिए कितना बढ़िया कलर भी आ गया है और टेस्ट में ये बहुत ही लाजवाब है। कोई इमली कोई गुड़ की ज़रूरत नहीं है, इस तरीके से भी आप बना सकते हैं। इसे मैं ठंडा होने देती हूँ। और यहाँ पे अपने जो मटर है वो हम चेक कर लेते हैं, काफ़ी अच्छे से गल चुकी है। तीन चार सीटी मैंने लगा ली थी, तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से गल गई है। अब आती है इसे बनाने की बारी। तो यहाँ पे मैंने पैन में दो टेबलस्पून सरसों का तेल डाला है। इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। इसमें एक टीस्पून मैंने ज़ीरा ऐड किया है, ज़ीरे को फ्राई होने देंगे। साथ ही मैं थोड़ी सी हींग इसमें ऐड कर दूँगी। तो अच्छे से इसे पका लेते हैं। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी एक प्याज बारीक कटी हुई। तो ये मैंने प्याज ले ली है, एक प्याज ली है, ज़्यादा नहीं ली मैंने। तो इसे हम इसमें ऐड कर देते हैं और इसे फ्राई कर लेंगे हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक। गैस को मैंने मीडियम पे रखा हुआ है। तो यहाँ पे जो प्याज है वो हल्की फ्राई हो गई है, बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन आपको नहीं करना है। अब इसके अंदर मैं वो टमाटर का पेस्ट ऐड करूँगी जो मैंने स्टार्टिंग में बना के रखा था। इसे भी साथ में पका लेंगे। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। पहले मैंने सफ़ेद नमक ऐड किया था, अब मैंने काला नमक ऐड किया है, तो ध्यान से ऐड करिएगा क्योंकि दो तरह के नमक ऐड कर रहे हैं। हाफ टी स्पून गरम मसाला।
एक टीस्पून के करीब यहाँ पे मैंने ये देगी मिर्च ऐड की है, क्योंकि देगी मिर्च कलर बहुत अच्छा देती है पर स्पाइसी नहीं होती है ज़्यादा, इसलिए मैंने यहाँ पे देगी मिर्च का इस्तेमाल किया है और इससे काफ़ी अच्छा छोले का कलर आता है। इसे अच्छे से पकने देंगे तब जब तक कि मसाला तेल ना छोड़ दे। और यहाँ पे मसाला जब पक जाए तो आपको ये उबली हुई मटर इसमें ऐड कर देनी है। तो ये मैंने मटर इसमें ऐड कर दी है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पकाएंगे ताकि ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। अभी पानी पानी अलग नज़र आ रहा है, छोले अलग नज़र आ रहे हैं। अब मैंने इसमें अमचूर पाउडर ऐड किया है एक चम्मच, जिससे कि छोले में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और इसे हम इस तरह से थोड़ा सा मैश कर देंगे। मैश करने से ना थोड़ा सा देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी बहुत मज़ा आता है। थोड़ा सा मैं इसे मैश कर देती हूँ और एक या दो मिनट के लिए बस पका लूँगी। और ये देखिए गाढ़ा हो गया है। तो बस हमारे जो छोले हैं वो रेडी हो गए हैं। बहुत ज़्यादा इसे गाढ़ा नहीं करना है, थोड़ा सा पतला ही रखना है हमें। ये देखिए तो ये हमारे छोले रेडी हो गए हैं। तो इसे भी मैं साइड में रख देती हूँ, ठंडा कर लेती हूँ। अब टिक्की की तैयारी करते हैं। तो उसके लिए मैंने ये दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं जो कि ढाई सौ ग्राम के करीब होंगे। तो जस्ट मैंने इसे अभी बॉईल किया है। तो बहुत लोग पूछते हैं कि हमारे जो आलू हैं वो गीले हो जाते हैं जब हम टिक्की बनाते हैं। तो कुछ टिप्स मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आपको क्या करना है। ये जो आलू है ना, अभी काफ़ी गर्म है, तो मैंने इन्हें छील लिया है और इसे मैं कद्दूकस से ग्रेट करने वाली हूँ। तो इसे आपको मैश नहीं करना है बिल्कुल भी, आपको कद्दूकस ही करना है। तो अभी थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि आलू गर्म है, अगर ठंडे लेंगे तो बहुत अच्छी बात है, ठंडा करके लीजिएगा तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो यहाँ पे मैंने आलू को कद्दूकस कर लिया है और इसे मैं 10 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। अच्छे से ठंडा करना है, उसके बाद ही हम इसे इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे आलू ठंडा हो गया। अब इसके अंदर मैं हाफ़ कप कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ और जो मार्केट वाले भैया होते हैं वो भी कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल करते हैं, अरारोट यूज़ कर सकते हैं इसके बदले। और आधा कप मैंने चावल का आटा डाला है। तो ये आपके ऊपर है, सिर्फ चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं या सिर्फ कॉर्नफ्लोर भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने दोनों मिक्स करके यूज़ किया है और इसमें कोई नमक नहीं जाता है। बहुत लोग गलती करते हैं, इसमें नमक मसाले वगैरह डाल देते हैं, वो आपको नहीं डालना है। अगर नमक मसाले डाल देंगे तो ये फिर जो आलू है वो गीला हो जाएगा, पानी छोड़ देता है। तो बिल्कुल भी आपको नमक इसमें या मसाले नहीं ऐड करने हैं, इसे ऐसे ही बनाना है। तो यहाँ पे मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और ये जो हमारा डो है ना, थोड़ा सा टाइट ही होना चाहिए, तभी आपकी जो टिक्की है वो क्रिस्पी बनेगी। डो अगर गीला होगा ना बहुत ज़्यादा तो टिक्की आपकी सॉफ्ट हो जाएगी। अब मैंने यहाँ पे तेल लिया है, हाथ में तेल लगा के मैं टिक्के बनाऊँगी। तो बहुत बड़े साइज़ की नहीं बना रही, छोटे-छोटे बना रहे हैं घर के लिए। अगर आप बड़ी बनाना चाहते हैं तो बड़ी बना सकते हैं। इस तरह से गोल करेंगे और थोड़ा सा हाथ पे रोल कर देंगे ताकि इसमें क्रैक्स वगैरह ना रहे। और ये देखिए कितनी बढ़िया टिक्की हमारी तैयार हो गई है। इसी तरीके से बनाते हैं ना मार्केट वाले। एक और बना के दिखाती हूँ, ये देखिए।
इस तरह से गोल करेंगे और हल्का सा हाथ पे रोल कर देंगे, जिससे कि बहुत ही अच्छी शेप भी आ जाएगी और उसके क्रैक्स भी ख़त्म हो जाते हैं। तो बहुत मोटी tikki नहीं बनानी है आपको, इस तरह से छोटी छोटी घर पे, घर के लिए बना रहे हैं तो इस तरह से छोटी छोटी टिक्कियाँ तैयार कर लेंगे। अब टिक्कियाँ मैंने बना के तैयार कर ली, अब दही तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक कप के करीब मैं दही ले रही हूँ। तो काफ़ी गाढ़ा दही है, अगर आपके पास पतला है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर आपको पतला करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये एक टीस्पून मैं इसमें पाउडर शुगर ऐड कर रही हूँ, ये भी मैंने बूरा का इस्तेमाल किया है, आप चीनी को मिक्सी में पीस के वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसे हम अच्छे से फेंट लेंगे, एकदम स्मूथ कर लेंगे। जब स्मूथ कर लेंगे ना तभी एकदम मार्केट वाला टेक्सचर आएगा। तो इसे इसमें लम्ब्स वगैरह नहीं होने चाहिए, तभी जो दही होता है वो अच्छा लगता है। थोड़ा सा देखा होगा आपने, मीठा भी होता है हल्का सा, इसलिए मैंने चीनी डाली है इसमें ताकि इसकी खटास कम हो जाए। और थोड़ा सा पानी मैंने इसमें ऐड कर दिया है क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा दही नहीं चाहिए, मीडियम कंसिस्टेंसी का चाहिए। तो इसे मैं अच्छे से फेंट लेती हूँ और आपको दिखाती हूँ किस तरह की कंसिस्टेंसी मैंने रखी है। ये देखिए इस तरह की है, फ्लोइंग सी है, बहुत पतला भी नहीं है, बहुत गाढ़ा भी नहीं है, इस तरह की मीडियम कंसिस्टेंसी मैंने इसमें रखी है। तो इसे साइड में रख देते हैं। अब tikki तैयार करते हैं। तो tikki क्या करते हैं, मार्केट वाले भैया लोहे के तवे पे बनाते हैं और हमेशा जब लोहे के तवे पे आप tikki बनाते हैं ना, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती है। तो यहाँ पे मैं ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप रिफाइंड का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए इस तरीके से tikki लगा देंगे तेल में। ऐसे लगाते हैं ना मार्केट वाले भैया बिल्कुल। तो हमारे पास तो उतना बड़ा लोहे का तवा है नहीं, तो इसलिए हम अपने रोटी वाले तवे पे इसे बनाने वाले हैं। तो टिक्कियाँ लगा देती हूँ मैं चारों ओर और गैस को मैं लो मीडियम पे रखूँगी। तेज़ आंच पे रखेंगे ना तो ये बहुत जल्दी क्रिस्पी हो, ऊपर से कलर चेंज हो जाएगा पर क्रिस्पी नहीं होंगी, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो धीमी धीमी आंच पे इन्हें पकने दें, जितना ज़्यादा ये टाइम लेगी पकने में उतने अच्छे से अंदर तक पकेगी और उतनी ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी। तो जब एक साइड से थोड़ी गोल्डन ब्राउन हो जाए, हल्के हाथ से इसे इस तरीके से पलट दें। तो बार बार आपको पलटते रहना है, ये नहीं कि एक ही बार, बार बार पलटते रहिए जब तक कि दोनों साइड से बहुत अच्छा कलर ना आ जाए। आप चाहे तो इसे डबल फ्राई भी कर सकते हैं। जो tikki वाले भैया होते हैं वो हाफ़ फ्राई करके रखते हैं tikki को, और जब हम लेने जाते हैं तो उसे मैश करके फिर से फ्राई करते हैं, तो वो चीज़ भी आप कर सकते हैं। जैसे ये हाफ़ फ्राई हो गई थी पर मैंने यहाँ पे नहीं किया है। अब ये जो टिक्कियाँ हैं देखिए कितना बढ़िया कलर दोनों साइड से आ चुका है। तो क्योंकि मैं अभी आपको सर्व करके इसे दिखाने वाली हूँ तो मैं आपको दिखाती हूँ कैसे सर्व करेंगे। तो ये देखिए बहुत बढ़िया कलर आ गया है। इसे मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ इन टिक्कियों को। तो बहुत ही क्रिस्पी बनी है, देख के ही आप समझ सकते हैं कि कितनी ये क्रिस्पी होगी। तो दो tikki मैं इसमें छोड़ देती हूँ और बाकी निकाल लेते हैं। और जब मैं सर्व करूँगी तो इसे मैं दोबारा फ्राई करूँगी। तो इसे मैं थोड़ा सा ऐसे मैश कर देती हूँ, बीच में से कट लगा देंगे, अच्छे से मैश कर देंगे।
ये देखिए, मैं इसे कितना भी दबा रही हूँ ये टूट नहीं रही है, काफ़ी क्रिस्पी tikki बनी है। तो इस तरह से बीच में से थोड़ा सा मैं कट लगा देती हूँ, आप अपने हिसाब से। अगर पहले आप जब ये थोड़ी सॉफ्ट थी तब आप मैश करते तो बहुत ही आसानी से मैश हो जाती। तो यहाँ पे मैंने इसे दोबारा से फ्राई कर लिया है और ये और भी ज़्यादा क्रिस्पी हो गई है। अब मैं इसकी आवाज़ एक बार आपको सुनवा देती हूँ। तो यहाँ पे आपने देखा कितनी ये क्रिस्पी tikki हमारी तैयार हुई है। जब आप इसे डबल फ्राई करेंगे तो ये कितनी ज़्यादा क्रिस्पी होने वाली है। इसे मैं सर्व करके आपको दिखाती हूँ, प्लेटिंग करके दिखाती हूँ। तो इस तरीके से पहले तो तोड़ के इसे लगा लेंगे प्लेट में और इसके ऊपर मैं ये छोले डाल दूँगी। बिल्कुल मार्केट वाले स्टाइल में हम इसे सर्व करेंगे। इस तरीके से डालते हैं ना भैया, तो इस तरह से छोले डाल देंगे, ऊपर से दही डालेंगे और इसके ऊपर मैं डालूँगी अपनी पाँच मिनट में बनने वाली मीठी चटनी और इसके ऊपर डालेंगे हम अपनी हरी चटनी और ऊपर से कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी, आप इसकी जगह काला नमक भी ऐड कर सकते हैं, थोड़ी सी लाल मिर्च और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर। और ये हमारी बिल्कुल मार्केट जैसी chole tikki chaat की रेसिपी रेडी है। बहुत मेहनत लगी है इस वीडियो को शूट करने में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करिएगा, दूसरों के साथ शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। Till then good bye.